वर्तमान परिस्थितियों के चलते सुविधा जनक मद्दान के लिए आगामी सावेर विधान सभा उपचुनाओं में मद्दाताओं को कोरोना महामारी से बचाव की सारी सुविधाएं मद्दान केंद्रों पर उपलब्ध करवाई जा रही हैं जिसमें सर्व प्रतम मद्दाताओं के बीच सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा जाएगा हर मद्दाता की हैंड सैनिटाइजेशन के बाद थर्मल स्क्रीनिंग द्वारा जांच की जाएगी किसी भी प्रकार की अस्वस्थता पाए जाने पर उस मद्दाता के लिए मद्दान केंद्र पर ही आईसोलेशन कक्ष की विवस्था की गई है जहां मद्दाता आराम कर तापमान कम होने पर मद्दान कर सकता है इसके बाद जो मद्दाता मास्क लगा कर नहीं आया है उन्हें मास्क उपलब्ध करवाया जाएगा साथ ही प्रत्येक मद्दाता को मद्दान की बटन दबाने से पूर्व एक हाथ के लिए हैंड गलव्स उपलब्ध करवाया जाएगा इसके पश्चात लंबी लाइनों से बचने वो सोशल डिस्टेंसिंग बनाय रखने के लिए प्रत्येक मद्दाता को कूपन परची उपलब्ध करवाई जाएगी वो मद्दाताओं के बैठने के लिए प्रतीक्षालाई की व्यवस्था भी की जाएगी कूपन परची का नंबर आने पर मद्दाता को मद्दान के लिए भेजा जाएगा इस प्रतीक्षालाई में सभी अवश्चक सुविधाएं जैसे पंखा, लाइट, पेजल, डस्ट बिन, शौचाले आदी उपलब्ध होंगी मद्दान केंद्र में अंदर एवं बाहर जाते समये, हाथ धोने के लिए सैनिटाइजर के अलावा, साबुन पानी की भी विवस्था उपलब्ध होगी दिव्यांग मद्दाताओं के लिए वीलचेयर की विवस्था भी मद्दान केंद्र पर उपलब्ध होगी इसके अलावा संध्यकाल में कोरोना के संभावित व कोरोना पॉजटिव मद्दाता भी मद्दान कर सकेंगे तो आईए बढ़ चड़कर मद्दान करें और लोक तंत्र को शक्तिशाली बनाएं जिला निर्वाचन अधिकारी इन दौर